इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने व्हाट्सएप में एक ही व्हाट्सएप पर दो number को यूज़ कर सकते हो। जैसे कि मैं यहां पर अभी मेरे मोबाइल में एक व्हाट्सएप इंस्टॉल किया हुआ है, तो मैं इस एक ही व्हाट्सएप में कैसे दो number को यूज़ कर रहा हूं वो मैं आपको करके दिखाने वाला हूं। तो यहां पर मैंने अपने व्हाट्सएप को ओपन कर लिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ऊपर जो थ्री लाइन का एक ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन मिल रहा है नीचे स्विच अकाउंट का। और यहाँ पर जैसे ही मैं स्विच अकाउंट पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मेरा जो दूसरा व्हाट्सएप है जो कि दूसरे number पर लॉगिन है वो ओपन हो जाता है। और यहाँ पर भी मैं अपने व्हाट्सएप में किसी के साथ भी चैट कर सकता हूँ और स्टेटस भी देख सकता हूँ जो कि दूसरे number का है। और इसको अगर मुझे फिर से वो पहले वाले number पर जाना है तो यहाँ पर मैं फिर से इस थ्री डॉट पर क्लिक करूँगा। और यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं स्विच अकाउंट का ऑप्शन है। इस पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ, जो मेरा पहला वाला number है जिसमें मैंने व्हाट्सएप लॉगिन किया है वो अकाउंट स्विच हो जाएगा। तो इस सेटिंग को कैसे करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले आपके मोबाइल में एक व्हाट्सएप पहले से ही लॉगिन होगा एक number पर, तो वो जो दूसरा number है उसको लॉगिन करने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अपने व्हाट्सएप का जो नाम है ऊपर, उसके राइट साइड में एक छोटा सा एरो का सिंबल है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं मेरे व्हाट्सएप में अभी दो number लॉगिन है, तो यहाँ पर दोनों आईडी यहाँ पर शो हो रहे हैं। तो अगर आपके मोबाइल में एक ही व्हाट्सएप में एक ही number लॉगिन होगा तो यहाँ पर नीचे एक एडिट ऑप्शन का ऑप्शन होगा। तो जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे तो वहाँ से आप फिर से एक number को लॉगिन करके आप दो व्हाट्सएप यहाँ से यूज़ कर सकते हो। वीडियो अगर हेल्पफुल हुई है तो प्लीज़ लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.